ओम शांति। हम बच्चे बहुत भाग्यशाली हैं जो हम कलयुग से निकल इस पुरुषोत्तम संगम युग में आए हैं। शिव बाबा हमें मिला, बाबा ने हमें इतना ऊंच स्वमान दिया, हमारी ऊंची तकदीर बनाई। इस होपलेस दुनिया से निकाल ऐसी दुनिया में बाबा हमें ले जा रहे हैं जो आशाओं की दुनिया, खुशी की दुनिया है। आज 4 सितंबर 2021 के महावाक्यों की विशेष बातों को हम रिवाइज करते हैं। बच्चों को सर्विस में उछल नहीं आती, उसका कारण क्या है? लक्षण ठीक नहीं, बाप को याद नहीं करते, कोई ना कोई उल्टे कर्म करते रहते, बाप के डायरेक्शन को अमल में नहीं लाते, बुद्धि देह और देह के संबंधों में फंसी हुई है। बाबा की हम बच्चों प्रति समझानी, मैं पाँच हजार वर्ष पहले आया था, तुमको यही कहा था कि मामेकम याद करो, पतित पावन है ही एक बाप। मुझ पतित पावन बाप को याद करने से ही तुम पतित से पावन बनेंगे, और कोई उपाय नहीं है पतित से पावन बनने का। कृष्ण को भगवान नहीं कह सकते। गीता का भगवान एक पतित पावन पुनर्जन्म रहित है। बाप का परिचय देने के लिए हमें किन बातों पर अटेंशन देना है? सिर्फ कहना नहीं है कि भगवान आया हुआ है, इससे कोई समझेंगे नहीं और ही हंसी करेंगे। यह समझाना है कि दो बाप हैं। फट से सीधा कहना नहीं है कि भगवान आया हुआ है, क्योंकि आजकल दुनिया में भगवान कहलाने वाले भी बहुत हैं। युक्ति से दो बाप का राज समझाना है। एक है हद का बाप, दूसरा है बेहद का बाप। बाप का नाम है शिव, वह सब आत्माओं का बाप है, तो ज़रूर सब बच्चों को वर्षा देते होंगे। शिव जयंती भी मनाते हैं। वही आकर स्वर्ग की स्थापना करते हैं, तो ज़रूर नर्क का विनाश होना है। उसकी भी निशानी यह महाभारत लड़ाई है। हम बच्चों को अपने साथ कौन सी बातें करनी है? अशुद्ध अहंकार है पहला नंबर, फिर काम क्रोध लोभ भी कम नहीं। लोभ मोह भी सत्यानाश कर देते हैं। बच्चों आदि में मोह होगा तो वह याद आते रहेंगे। आत्मा कहती है मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई, और कोई भी याद ना पड़े, ऐसा पुरुषार्थ करना है। विनाश सामने खड़ा है, वर्षा तो ले नहीं सकेंगे, इनमें मोह क्या रखना है, ये सब खत्म होना है।
अंतिम समय के लिए शिव बाबा की हम बच्चों प्रति शिक्षा सावधानियाँ। इस दुनिया का केस बहुत होपलेस है, यह ख़त्म होनी ही है, सब मर जाएंगे, इनसे ममत्व मिटाओ। सारी दुनिया विनाश होनी है, इसलिए बाप तुमको एक ही मंत्र देते हैं, माम एकम याद करो। धारणा अच्छी चाहिए, कोई पाप कर्म नहीं करना चाहिए। तुम बच्चों को पुण्य आत्मा बनना है। निर्बंधन स्थिति की चेकिंग कैसे करें? जो बच्चे जितना निर्बंधन है उतना ऊंची स्टेज पर स्थित रह सकते हैं। चेक करो कि मनसा वाचा व कर्मणा में कोई सूक्ष्म धागा जुटा हुआ तो नहीं है। एक बाप के सिवाय और कोई भी याद न आए। अपनी देह भी याद आई तो देह के साथ देह के संबंध, पदार्थ, दुनिया एक के पीछे आ जाएंगे। मैं निर्बंधन हूँ, इस वरदान को स्मृति में रख सारी दुनिया को माया की जाल से मुक्त करने की सेवा करो। हम बच्चे क्या जानते हैं? यह संगम युग पुरुषोत्तम बनने का युग है। हमने शिव बाबा को पाया है। हम ही पूज्य थे तो श्रेष्ठ कर्म श्रेष्ठ धर्म था। हम आसुरी मत पर धर्म भ्रष्ट कर्म भ्रष्ट बन गए हैं। इस भंभोर को आग लगनी है, नहीं तो इतने सब मनुष्य कैसे मरेंगे। धारणा किन बातों की करनी है? जरा भी कोई सूक्ष्म अथवा बड़ा पाप ना हो, इसका बहुत बहुत ध्यान रखना है। कभी कोई चीज़ छिपाकर नहीं लेनी है। लोभ मोह से भी सावधान रहना है। अशुद्ध अहंकार जो सत्यानाश करने वाला है उसे त्याग देना है। एक बाप के सिवाय दूसरा कोई भी याद ना पड़े, यही पुरुषार्थ करना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हमें विकार मुक्त दुनिया में जाना है तो छोटे बड़े सभी विकारों से अभी स्वयं को मुक्त करने का पुरुषार्थ करना है। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा Aaj ki Murli से कौन सी बात आपको अच्छी लगी जो आप धारण करेंगे। ओम शांति।